हेलो दोस्तों नमस्कार मैं सुर्जी सिंग दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे इनलाइन पंप की रिंग के बारे में ओवरहल लिंग के बारे में जो ट्रैक्टर में इनलाइन पंप आते हैं यह पंप आधा हमरे पाइसकोड का और इसको हमें जो समान डालेंगे इसकी फिटिंग कैसे करनी है और दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो यह हमारी हाउजिंग इसको और कन पर लगा लेते हैं पहले इस तरिक्के से ताहां जो हमारे पंप हिल लेना और इसकी जो फिटिंग में उसमे को तेल में साव कर लें अच्छे से और इसके हम और इंग बगरा नहीं लगाएंगे बिल्कुल तान जो हमें लेकी जब गराएंगी प्रोलम ना आए इस तरिक्के से देखिए यहां पे हमने और इंग लगा लिए तो अभी हमें पंप को फिट करते हैं इसको कैसे फिट करन हैं आपको 34 के आसपास रखने है 34 मैंस प्लस 0.5 की बीच रखना है तान जो हमें फेसिंग में कोई प्रोलम ना आए तो यहां पर देखिए दोस्तों टैप्टे इसके लगा लिए और बिल्कुल हमारे टैप्टे विल्कुल फरी होनी चाहिए देखिए जैसे वीडियो में दिखाया गया है टाइप्ट में बिल्कुल फरी रहनी चाहिए तो इसकी लेंथ है जो 34 के आसपास रखनी है और यहां पर हम कपली लगा लेते हैं इसको और फिट करते हैं तो दोस्तों प्रpse देख असको आपको लिंक एंड मिल जाएगा इसको कैसे करना कैसि की लेंफर चेक करनी है और कितली Highway में रख नी उसके सामने के सामने रखेना है और इस तरीके से डालने है आपको जैसे ज़्शाय इस तरीके से फिट केर् Team अधे डिलिव्री वो चुसे कंप हो आप कर लेते यह हैं यहां पर हम्यार्क वर लगा लिए हमारा तोड़ के साथ ही आपको टाइड करना है अभी थोड़ा जो हम स्पाइंदर से इसको पास में लगा लेते हैं तो यहां पर देखिए उसका जो कट्ट है दोस्ता वह मुला लेना है जो कट्ट है इसके वह आमने सामने सेटिंग कर लेनी है आपको इस तरीके से बिल्कुल दोन प्लेट बोल देते हैं वह उस की तरीका साफको फिट कर लेने है और रहेगा हमें वहारि फिल्कुल फी होन चाहिए एक कि तो ओभी हम दूस complaint हो फिट करेंगे उससे पहले इसके तो यहां पर देखिमने इसकी आपके बर लगा लिएर प्रिंग और तो इसका होल्ड रहा है वो लगा देते हैं डिश्क बाच लगवरा लगा के उसको फिट कर लेते हैं इस तरीके से जैसे वीडियो में दखाया गया है तो इसको हम जो है बाद में टोर्क से टाइट करेंगे उससे पहले हम इसकी जो है रहे वगरा सैटिंग वगरा कर लेते है जो स्काइब इसको आमने सामने कर लेते हैं इस त्रीके से आपको एक भार कट मुर fällt N वूद कि यहां पर हमारी रहेका जो फर्य होनी चाहिए बहए हम जो ऑसका तीसरा एलिमेंट यो उसको फिट कर लिए लगा लिए और हमारा तीसरा इलिम्न ऴीडेंट है न्य्सकों कि फिट कर लिए उसका है कि युद्य कर लिथे भूंऻ को भी टार्ट कर लिए और लगा दिते है 가 स्टा इस सरे घ्ल्र तो यह भी हमने तीन नंबर जो इसका एल्मेंट उसको हमने फिट कर दिया है। उसका जो लह लगा दी है। इसका कठा मला है वो भी हम फिट कर लेते हैं कट सामने रखके और यह डुट लगा लेते हैं पूर इसका की उसको उसको भी लगा का देते हैं यहां पर देखिए हमने जोपों उसको भी चुझे करती हैं उसका कट भी मिला लेते हैं आप में लेकिंए यों सामने आ रहे हैंगी उसकी सिलिव वह सामने आ रहे हैं वहले फ्रीं को लोह कर दिते हैं लोह प्लेट डालके घंच को tart कि एलेमेंट उसको टाइट करेंगे जिसके डिलिवरी होल्ट रहा है उसको टाइट करेंगे टोर्क से कितना टोर्क लगाना उसके बारे में बात कर लेते हैं तो इसके जो देखिए हमारी जो रहा का बिल्कुल फ्री होनी चाहिए हमारी रहा का जो और बिल्कुल सामने आ रह देखिए आप चारों जो इसके लोगा सामने आ रहे हैं डीवी होल्टर को हम टाइड करेंगे कितना टाइड करना वह बता देते हैं आपको तो यहां पर चार्ट है इसका देखिए आप देख सकते चार्ट में डेलिबरी होल्ड टाइड चालिस से पंतारी न्यूट्रमेटर चार्ट केजी आ हम वहीं ृच में रखने हम रसका तो देखिए आप विह इसको टाइड कर देते हैं टोर्क से तो देखिए आपको इस तुर्क से टाइड करना है यहीं हमारी जो यायह कैसे ऑलीट को ट्डै आज तो देखिए गरаг को हिलाते रहना है और इस तरह से इस त्रीके से पंप को फिट कर लेना है उसके वाज की टैस्टिंग जो अगली वीडियो बनी हुई है आप आप देख सकते हो